राधे राधे मित्रों, देह भाव से मुक्त होकर अविनाशी आत्म तत्व को पा जाना ही अमरनाथ की यात्रा तथा बाबा बर्फानी के दर्शन की सार्थकता है। अमरनाथ की यात्रा तब तक संभव नहीं है जब तक देह के प्रति हमारा अभिमान समाप्त न हो जाए। इससे मुक्त होकर हम बाहर के नैसर्गिक सौंदर्य की तरह अपने भीतर अमरता का एक विराट सौंदर्य रच लेते हैं, जो सत्य है और शिव भी। दोस्तों, ज्येष्ठ पूर्णिमा की सुबह जब अमरनाथ यात्रा की शुरुआत के पहले दिन पवित्र गुफा में शिवलिंग पर सुबह की आरती करने पंडित पहुंचे तो वहां पर एक अद्भुत दृश्य देखकर सभी हैरान रह गए। दोस्तों, यहाँ की विशेषता ये है कि पवित्र गुफा में बर्फ से प्राकृतिक शिवलिंग का निर्माण होता है और प्राकृतिक हिम से निर्मित होने के कारण इसे स्वयंभू हिमानी शिवलिंग भी कहते हैं। आषाढ़ पूर्णिमा से शुरू होकर के रक्षाबंधन तक पूरे सावन महीने में होने वाले पवित्र हिमलिंग दर्शन के लिए यहाँ पर लाखों लोग आते हैं। गुफा की परिधि लगभग डेढ़ सौ फुट है और इसमें ऊपर से बर्फ के पानी की बूंदें जगह जगह टपकती रहती हैं। यहीं पर एक ऐसी जगह है जिसमें टपकने वाली हिम बूंदों से लगभग दस फुट लंबा शिवलिंग बनता है। चंद्रमा के घटने बढ़ने के साथ ही साथ इनका आकार भी घटता बढ़ता रहता है और श्रावण पूर्णिमा को ये अपने पूरे आकार में आ जाते हैं तथा अमावस्या तक धीरे धीरे करके छोटे होते जाते हैं। आश्चर्य की बात यह है कि ये शिवलिंग ठोस बर्फ का बना रहता है, जबकि गुफा में आमतौर पर कच्ची बर्फ ही होती है, जो हाथ में लेते ही भुरभुरी हो जाती है। मूल अमरनाथ शिवलिंग से कई फुट दूर गणेश, भैरव और पार्वती के वैसे ही अलग अलग हिमखंड हैं। जब मां पार्वती ने भगवान शिव से अमर कथा सुननी चाहिए तो यही स्थान धन्य हुआ था, लेकिन यहाँ तक आते आते भगवान शिव ने अपने सभी प्रिय पात्रों चंद्रमा, नंदी, नाग, गंगा और गणपति को एक एक करके मार्ग में छोड़ दिया, क्योंकि ये पंच महाभूतों के प्रतीक हैं और पंच महाभूत देह को रचते हैं। तो पहले पंच महाभूतों से बनी देह का अभिमान छोड़ना पड़ेगा, तभी यात्रा संभव होगी। जनश्रुतियों के अनुसार इस गुफा में माता पार्वती को भगवान शिव ने अमर कथा सुनाई थी, जिसे सुनकर सद्योजात शुक शिशु शुकदेव ऋषि के रूप में अमर हो गए थे। गुफा में आज भी श्रद्धालुओं को कबूतरों का एक जोड़ा दिखाई देता है, जिन्हें श्रद्धालु अमर पक्षी बताते हैं। वे भी अमर कथा सुनकर के अमर हुए थे। ऐसी मान्यता भी है कि जिन श्रद्धालुओं को कबूतरों का जोड़ा दिखाई देता है, उन्हें भगवान शिव और माता पार्वती अपने प्रत्यक्ष दर्शनों से निहाल करके मुक्ति प्रदान करते हैं। दोस्तों, ज्येष्ठ पूर्णिमा की सुबह जब अमरनाथ यात्रा की शुरुआत के पहले दिन पवित्र गुफा में शिवलिंग पर सुबह की आरती करने पंडित पहुंचे तो वहां का अद्भुत दृश्य देख करके वे हैरान रह गए।
उन्होंने पहली बार शिवलिंग पर कबूतरों को बैठे हुए देखा। पूजा करने पहुंचे पंडितों ने बताया कि दृश्य बहुत अद्भुत था और उन्होंने ये दृश्य पहली बार देखा। यद्यपि पवित्र गुफा के अंदर कबूतरों को उड़ते हुए श्रद्धालुओं को दर्शन देना बहुत सामान्य घटना है, लेकिन ये अद्भुत नजारा पहली बार हुआ और इसे देख करके पंडितों ने जब पूजा अर्चना करने से पूर्व जोत जलाई तो उनमें उत्साह इतना बढ़ गया कि पवित्र गुफा के भीतर भोले बाबा की जय जयकार की आवाज से समस्त आकाश हिल उठा। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए रुचिकर होगी। नमो नारायण।